दिमाग उसी का सही से काम करता है जिसकी मेमरी यानि आदास्त शार्प होती है क्योंकि भूलने की बिमारी हो, पढ़ने में दिक्कत हो, या स्ट्रेस हो, ये सब अनहल्धी ब्रेन के सिम्टम्स हो सकते हैं दिमाग को हैल्धी रहने के लिए खास तरह के निउट्रेंट्स की जरुवत होती है, जिससे इसकी कोशिकाओ के निर्मान में मदद मिलती है तो आज के इस वीडियो में मैं आपको 8 ऐसे घरे लूपाए बताने वाला हूँ, जिनके रेगुलर इस्तमाल से आपका दिमाग तेज होगा और आपकी मेमरी शार्प हो जाएगी, तो चलिए शुरू करते हैं नमबर फर्स्ट, कद्दू के बीज कद्दू की सबजी तो हम सभी खाते हैं, साथी वाइट कद्दू की मिठाईयों का सेवन भी किया जाता है, लेकिन क्या आप जानते हैं कद्दू के बीज कितने फायदमन्द होते हैं दिमाग और मेमरी को शार्प करने के लिए आप कद्दू के बीजो का इस्तमाल कर सकते हैं, कद्दू में जिंक मौजूद होता है जो मेमरी पावर को बढ़ाता है, साथी तिंकिंग स्किल्स यानि सोचने की कपैसिटी को भी बेहतर करता है, बच्चों को भी इसे खाने के लिए जरूर देना चाहिए, ताकि उनकी याद करने की कपैसिटी और ज्यादा बढ़ सके, नमबर सेकेंड, डार्क चॉकलेट, आज के दौर में डार्क चॉकलेट को बेस्ट सुपर फूट्स में से एक माना जाता है, अगर आप भी इसे पसंद करते हैं, तो आपके लिए शील फाइबर, मिनरल्स पाए जाते हैं, जैसे ओलिक एसीड, इस्टरिक एसीड, पामिटिक एसीड, एकसेक्टरा, इसके लावा डार्क चॉकलेट में कई ऐसे और्गनिक कंपाउंट्स पाए जाते हैं, जो बलड प्रेशर को कंट्रॉल में रखते हैं, और शरीर में बलड प्रेशर को कम करता है, इसके लावाद दिल और दिमाग तक पहुँचने वाले बलड को साफ करता है, जिससे दिल को सेहत मन रखने में मदद मिलती है, और ये कैंसर के खत्रे को भी कम करने में कारगर है, नमबर थर्ड, ब्रोकली, दिमाग के लिए ब्रोकली बहुत पाइदवन साबित होती है, ब्रोकली में ओमेगा 3 फैटी ऐसे, फ्लोनॉइड, विटामिन E, आयरन और कॉपर जैसे निउट्रेंट्स पाए जाते हैं, NCBI के निसार ये निउट्रेंट्स दिमाग को तेज करने और इसकी वर्किंग कपैसिटी को बढ़ाने में काफी मदद नमबर 4, बादाम, बादाम खाईए और यादास्त बढ़ाईए, आम तोर पर ये कहावत अक्सर लोग उनके सामने कहते हैं, जिनने भूलने की बीमारी होती है, रोजाना कम से कम 4-5 बादाम जरूर खाने चाहिए, बादाम खाने का सबसे सही तरीका ये है, कि आप शाम में पानी में 4-5 बादाम भी होकर रख दीचिए, और सुबह में छिलका उतार कर उन बादाम को खाईए, नमबर 5, अखरोट, अखरोट दिमाग के लिए काफी हेल्दी होता है, इसमें कई ऐसे पोशक दत्वे मौझूद होते हैं, जो दिमाग की सिहत को दुरूस्त रखते हैं अखरोट खाने से दिमाग की वर्किंग केपैसिटी बढ़ती है और दिमाग एक्टिव रहता है, अखरोट में विटामिन E, कॉपर, मैगनिस होते हैं, जो ब्रेन पावर को बढ़ाते हैं ग्रीन टी भी दिमाग पढ़ाने में मददगार होती है, इसमें मौझूद कैफिन, ब्रेन फंक्शन को बढ़ाता है, इसके इस्तमाद से विजिलेंस, परफॉर्मेंस, मेमरी और फोकस करने की सिचुएशन बहतर होती है ग्रीन टी में एंटी ऑक्सिदेंट पाये जाते हैं, दिन भर में 2-3 कप ग्रीन टी पीने से यादास्त बढ़ती है, इसके इस्तमाद से बौडी रिलेक्स होती है और ठकान को कम करने में मदद मिलती है, अच्छी नीद, इम्यू सिस्टम को भी ग्रीन टी मस्बूत बनाती है, जब ये सभी चीज़े ठीक होगी तो दिमाग अपने आप सही से काम करने लगेगा, अनार, मेमरी को शार्प करने के लिए कुछ फल भी असरदार होते हैं, अनार में सबसे ज्यादा निट्रेंट्स होते हैं, अनार खाने से केवल खून ही नहीं बढ़ता, बलकि यादा आस्त भी बढ़ती है, आम तोर पर किसी भी इंसान का तेज दिमाग उसके मेंटल हेल्थ पर डिबेंड करता है, केई स्टडीज में पहले ही ये सामने आ चुका है, के अनार में मौजूद पॉलिफेनोल्स नाम के मॉलिक्यूल, बलड, ब्रेन बेरियर को क्रॉस करते हुए निरो डिजनरेटिव विमारियों से शुरक्सा करने में मदद करते हैं, नमबर एट, बेरी, हमारे देश में पाई जाने वाली बेरीज में खास है, जामून, स्ट्रॉबरी, मलवरी यानि शहतूद, अंगूर, रस्भरी, करॉंदा, एक्सेक्टरा, वैसे आजकल ब्लूब को बढ़ाता है, आप अपने बच्चे को स्ट्रॉबरी, ब्लूबरी, ब्लैक बेरी, रस्बेरी खाने के लिए दे सकते हैं, तो ये आठ ऐसी चीजे हैं, जिनका अगर आप रेगुलर इस्तवाल करते हैं, तो इससे आपका दिमाग बढ़ेगा, और आपकी मेमरी शार्प ह बढ़ेगी, तो आपको वीडियो आपको काफी पसंद आया होगा, अगर आपको वीडियो पसंद आया है, तो लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए, और अगर आपके मन में कोई कन्फूजन है, तो आप लेजे कॉमेंट करके पूर सकते हैं